गाइस, क्या आप सब बहुत ही बढ़िया से सुन पा रहे हैं ना? जी हाँ, स्वस्थ है, स्वस्थ रहना है ना, तो बस आप नियमित तौर पर भोजन करते रहो, ठीक है। तो बेसिकली यह वीडियो हमारा बेसिकली बना किस चीज़ पर है, तो यार ध्यान दो, ये वीडियो हमारा बहुत ही काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो यहाँ पर आप इजी वे में समझ सकते हैं कि मैंने यार लिख क्या रखा है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, सबसे पहले आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आरोही क्रम। जी हाँ, इसके बाद हम बात करेंगे अवरोही क्रम, और इसके साथ ही साथ बात करेंगे हम प्रसारित रूप लिखना, इसके बाद सन्निकटन संख्या, और इसके बाद कोष्टक से रिलेटेड कुछ सवालें एंड कोष्टक के बारे में, और साथ ही बात करेंगे रोमन संख्या, जिसे एक और नाम से कहते हैं रोमन संख्यांक। ओके, तो कैसे हो आप, ध्यान देते रहो यार, और बहुत ही बारीकी से एकदम हलवा हो जाएगा। क्या मेरी आवाज़ आपको सुनाई पड़ रहा है ना? तो चलो यार देखते हैं बहुत ही आसानी से और समझते हैं। और मैं आपको बता दूं कि ये सब चीज़ें में से अगर आपको कोई भी चीज़ आता है ना, तो आप इस वीडियो के नीचे यार लिख कर चले जाओ, ठीक है। तो और हाँ गाइज, अगर आपको लगता है कि आरोही क्रम आता है, हमें समझना है केवल और केवल अवरोही क्रम, तो वीडियो को भगाएं या स्किप करें। तो बस आप घबराइए मत, आपके वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, यहाँ पर टाइमिंग सेट हुआ है और टाइमिंग के साथ साथ वहाँ पर लिखा हुआ है कि कौन सी चीज़ें कितना मिनट के बाद स्टार्ट हो रही है, तो आप उस पर क्लिक करके इजी वे में समझ सकते हैं। तो बढ़ते हैं बहुत ही आसानी से आगे की ओर, ठीक है। तो देखते रहिए। तो यहाँ पर आप इजी वे में देखते रहिएगा तो आपको मिल क्या रहा है, जी हाँ दोस्तों, आरोही क्रम, ठीक है। तो अब इसको समझना कैसे है, घटते क्रम बढ़ते क्रम हमें नहीं आता है समझ में। अब मैं आपको समझाता हूँ पूरे लो लेवल से, पूरा ही एकदम गहराई में घुस करके, ठीक है। तो देखते रहो यार, यहाँ पर आप मैं आपको समझा कैसे रहा हूँ। तो यहाँ पर आप देखिएगा तो बहुत ही बारीकी से आपको दिख रहा है बत्तीस बारह छियासठ तिरपन। आप यहाँ पर देखिए कि आपको ये सब चीज़ें में से सबसे छोटा चीज़ आपको क्या दिख रहा है, यानी हम क्या कह रहे हैं कि बत्तीस बारह छियासठ एंड तिरपन में सबसे छोटा चीज़ आपको क्या लग रहा है, तो आपको लग रहा है इसमें सबसे छोटा चीज़ वो है हमारा बारह। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे मेरे प्यारे साथी, लिख देंगे हम बारह। जी हाँ, लिख देंगे हम बारह, और इसके बाद हम लिख देंगे बत्तीस। जी हाँ गाइस, लिख देंगे बत्तीस, और साथ ही लिख देंगे यहाँ पर तिरपन है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे कि तिरपन ओहो, यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर इजी वे में तिरपन लिख देंगे और बच क्या जाएगा अंतिम में, हमारा बच जाएगा छियासठ। तो अब आप अंतिम में क्या कीजिए कि उसे छियासठ भी लिख दीजिए। तो यहाँ पर मैंने छियासठ लिख दिया है। तो आपको दिख क्या रहा है कि सबसे पहले पहले मैंने लिखा क्या है, तो आपको दिख रहा है बारह बत्तीस तिरपन छियासठ, यानी सबसे पहले मैंने लिखा क्या है बारह, यानी बारह क्या है बत्तीस से छोटा है, और बत्तीस क्या है तो गाइस तिरपन से छोटा है, और तिरपन क्या है तो छियासठ से छोटा है। तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर ध्यान क्या देनी है कि सबसे पहले छोटे चीज़ों यहाँ पर लिखना है, यानी छोटे छोटे चीज़ों का सबसे पहले यहाँ पर लिखना है, ठीक है। तो और एग्जाम्पल हमारा क्या क्या है और यहाँ पर आप ध्यान दीजिए। हमारा जो अगला एग्जाम्पल आ जाता है वो क्या है, यहाँ पर देखिए, हमारा हमारा जो अगला, हमारा नहीं, हमारा जो अगला एग्जाम्पल है वो क्या है, नौ सौ अड़तीस, चार सौ पच्चीस और आठ सौ चौहत्तर और छः सौ सड़सठ। तो अब आप यहाँ पर ध्यान दीजिए कि ये सब चारों जो यहाँ पर संख्या हैं, यहाँ पर जो चारों संख्या हैं, इनमें से सबसे बड़ा कौन सा है और सबसे छोटा कौन सा है। तो इसमें आपको ध्यान देना है सबसे पहले छोटा। तो यहाँ पर ये सब में से सबसे छोटा अगर हम देखेंगे तो हमारा लग रहा है कि ये है 425, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि 425 को यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं देख सकते, आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ, यहाँ पर लिख क्या रहा हूँ। तो नौ, चार सौ पच्चीस लिखने के बाद हमारा आ जाता है क्या, छः सौ सड़सठ, यानी क्या है छः सौ सड़सठ, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इसके बाद हमारा आ जाएगा क्या, आठ सौ चौहत्तर, ओके, क्या है आठ सौ चौहत्तर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आठ सौ चौहत्तर मैंने लिख दिया है। और इसके बाद हमारा अंतिम में क्या है नौ सौ अड़तीस है, जी हाँ क्या है नौ सौ अड़तीस है। तो अब आपको क्या कर देनी है, नौ सौ अड़तीस लिख देनी है। तो अब आप यहाँ पर वीडियो की क्वालिटी बढ़ा लीजिए और नौ सौ अड़तीस मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ। तो नौ सौ अड़तीस यहाँ पर ज़रा सा ना यार पेन नहीं चल पा रहा, नौ सौ अड़तीस आपको लिख देना है, ओके। तो यहाँ पर लिखा चुका है। और हमारा जो अगला अंतिम सवाल आ जाता है वो है, उफो यार सुग्गा, वो सुग्गा नहीं तोता, ठीक है जी हाँ। यहाँ पर आप देखते रहिए। अगला जो हमारा प्रश्न है चार छः आठ बारह नौ, इसे भी लिखना है आरोही क्रम में। तो घबराइए मत, आपको ही बनाना है, जी हाँ घबराइए मत, आपको ही बनाना है। यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहले आप क्या कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और उस कमेंट में होना चाहिए सबसे पहले चार, यानी सबसे पहले छोटे लिखना है। तो चार के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या है, छः है, और छः के बाद हमारा आ जाएगा आठ, और आठ के बाद नौ लिखा जाएगा, इसके बाद हमारा आ जाएगा बारह। तो इस तरह से आप कमेंट में बताइएगा।
ठीक है। तो बढ़ते हैं, आरोही तो हम समझ चुके हैं, अब हम समझते हैं अवरोही। जी हाँ गाइस, क्या समझते हैं? अवरोही। क्या आपको आसानी से दिख पड़ रहा है? वीडियो की क्वालिटी को बढ़ा लीजिए, और वीडियो की क्वालिटी नहीं भी बढ़ाएंगे तो आपको ये दिख रहा होगा। हेलो हेलो हेलो, यहाँ पर ध्यान दीजिए, अवरोही क्रम है। जी हाँ, अवरोही क्रम है। तो इसको समझना कैसे है, तो यहाँ पर देखते रहो ना यार, आज यहाँ पर लिखा क्या हुआ है अड़तालीस, और इसके बाद है छियासी, और इसके बाद है अड़तीस, और इसके साथ ही हमारा तिरसठ। तो अब इसे बनाना कैसे है, तो आपने अभी भी ऊपर देखा क्या कि सबसे पहले क्या लिखा रहा था, छोटे चीज यहाँ पर वहां पर लिखा रहा था। तो अब आपको अवरोही क्रम में लिखना क्या है, सबसे बड़े पहले लिखना है भाई। जी हाँ, सबसे पहले आपको बड़े चीज लिखना है। क्या मेरी आवाज़ <clears throat> आपके दिल तक पहुंच रहा है? दिल तक नहीं, कान तक, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखते रहिए, अड़तालीस, छियासी, अड़तीस और तिरसठ में सबसे बड़ा संख्या आपको दिख रहा है क्या है, छियासी। तो अब आप इसको छियासी सबसे पहले लिख लीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले आप लिखिए छियासी। तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है क्या, छियासी, देख सकते हैं। और इसके बाद हम लिख सकते हैं तिरसठ, ठीक है। तो इसके बाद हम तिरसठ लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि अगर हम छियासी को अगर बंद करें तो ये तीनों में से सबसे बड़ा हमारा तिरसठ ही है, ठीक है। और इसके बाद हम तिरसठ को बंद करेंगे तो ये दोनों में से हमारा बड़ा कित बड़ा कौन है, तो अड़तालीस। तो यहाँ पर हम अड़तालीस लिख देंगे और हम अड़तालीस को बंद करेंगे ना भाई, तो इसके बाद हमारा क्या आ जाएगा, हो हो अड़तीस आ जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर ये सब चीज़ें बहुत ही बिल्कुल गहराई से समझ सकते हैं, ठीक है। तो आपको बहुत ही हम्म, आपको ये बहुत ही बारीकी से आ गया होगा, ठीक है। तो ज़रा सा इसको हम भाई क्लियर करते हैं, ठीक है। चलिए, हमारा जो अगला एग्जाम्पल है एक बड़ा सा है ये वाला, तो ये वाला हम सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखते रहिए क्या है, पाँच सौ पचपन, पाँच सौ पैंतालीस, पाँच सौ चौंसठ और पाँच सौ तैंतालीस। तो अब आपको देखना क्या है सबसे बड़ा, तो सबसे पहले बड़ा इसमें क्या है यार, देखते हैं। तो सबसे पहले आप देखेंगे तो आपको दिख नज़र आ जाएगा पाँच सौ चौंसठ। तो यहाँ पर सबसे पहले पाँच सौ चौंसठ आपको लिख देना है। अब जैसे ही हम पाँच सौ चौंसठ को यार कला करेंगे तो आप देखते हैं ये तीनों में से सबसे बड़ा कौन है, तो ये तीनों में हमारा आ जाएगा पाँच सौ पचपन। तो यहाँ पर हम पाँच सौ पचपन लिख देंगे, ठीक है। और जैसे ही हम पाँच सौ पचपन को कला करते हैं तो पाँच सौ पैंतालीस और पाँच सौ तैंतालीस से बच जाता है, तो हमारा आ जाएगा पाँच सौ पैंतालीस। क्या जाएगा, पाँच सौ पैंतालीस। और इसके बाद हम पाँच सौ पैंतालीस को कला करते हैं तो हमारा आपका बच क्या जाता है, तो पाँच सौ तैंतालीस। जी हाँ, समझ गए ना, पाँच सौ क्या तैंतालीस।
तो यहाँ पर मैं लिख दिया हूँ 543। क्या आपको ये बत्तियाँ समझ आ रहा है? नहीं आ रहा यार, नहीं आ रहा है। अरे यार कैसा बात करते हो, ये आपको आ गया है लेकिन आप झूठ बोल रहे हो ना। चलो यार अब हम समझते हैं आगे की चीज़ें, और आपको करना है कमेंट में ये सब चीज़ों का आंसर। यहाँ पर 1 5 2 7 8 ये सब चीज़ें हैं, इसको आपको बना देनी है और कमेंट सेक्शन में आपको लिख देना है, ठीक है। तो आरोही और अवरोही तो समझ गए, अब हम समझते हैं आगे की चीज़ें। और आगे की चीज़ें में हमारा आ जाता है क्या, आगे की चीज़ें में हमारा जो आ जाता है वो आ जाता है प्रसारित रूप लिखना। क्या आ जाता है? प्रसारित रूप लिखना। तो चलिए इसको लिखते कैसे हैं प्रसारित रूप, और आप ध्यान दीजिए, एक एक चीज़ मैं बताऊंगा जो आप ये सब चीज़ें जानते हैं लेकिन भूलते हैं, तो आज भूलेंगे नहीं आप। यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको 121 का प्रसारित रूप निकालना सिखाऊंगा, ठीक है। तो ध्यान दीजिए। तो सबसे पहले आप जिस सिचुएशन में खड़े हैं, जिस सिचुएशन में आप बैठे हैं, उसके बाईं ओर आपका जो हाथ है उसके बाईं ओर आपको संख्या दिख रहा है एक, दिख रहा है ना, एक आपको दिख रहा है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक यहाँ पर लिख देना है। और लिखने के बाद आपको एक प्यारा सा कोई भी चीज़ लिखेगा तो उसके प्यारा सा सटले आपको कर देना है मल्टीपल, यानी गुना का यहाँ पर चिन्ह लगा देना है। अब आपको करना क्या है, एक लिखने के बाद हमारा दो संख्या यहाँ पर बच गया, यानी एक को हम कर देते हैं कल्ला, और एक लिखने के बाद हमारा बच गया कितना, 21। तो कितना बच गया, दो संख्या। तो मैं आपको बता दूं कि दो संख्या रहेंगे तो आपको लिखना है 100, और एक रहेंगे तो आपको क्या लिखना है, आपको लिखना है 10, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको एक कॉर्नर पर लिख दे रहा हूँ और आप यहाँ पर समझने का प्रयास कीजिएगा। एक संख्या रहेगा तो आपको क्या लिखना है, 10, और दो संख्या कोई रहेगा तो आपको लिख देना है 100, और कोई तीन चीज़ रहेंगे तो आपको लिख देना है आपको 1000, ठीक है। तो इसे आप समझने का प्रयास कीजिएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर कितना दो संख्या है, तो दो संख्या तो आपको यहाँ पर क्या कर देना है, 100 से आपको गुना कर देनी है, ठीक है। और इसके बाद आपको गुना करने के बाद आपको प्लस का चिन्ह लगा देना। क्या आपको सुनाई पड़ रहा है? जी हाँ, सुनाई तो पड़ ही रहा है। और इसके बाद आपको करना क्या है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं प्लस देने के बाद आपको देखना है अगला संख्या। तो अगला संख्या हमारा क्या है, 2 है। तो यहाँ पर आप 2 लिख दीजिए, और 2 लिखने के बाद आप देखेंगे, इसको हम काला करते हैं, 2 लिखने के बाद हमारा एक संख्या है, तो एक रहेगा तो आपको 10 से गुना करनी है, मैंने अभी भी बताया है।
जी हाँ, मैंने अभी भी क्या किया है, बताया है। तो दस तो मैंने लिख दिया, इसके बाद आपको प्लस कर देना है और लास्ट में हमारा जो संख्या बच जाता है, ज़रा सा इसको हम क्लियर करते हैं। लास्ट में हमारा जो संख्या बच जाता है वो कितना है, तो यार एक है। तो अब लास्ट में एक और एक यहाँ पर इजी वे में लिख दीजिए। अगर आप ये सब चीज़ों को आसानी से जोड़ेंगे, गुना करेंगे ना, तो आपको वो संख्या प्राप्त हो जाएगा जिस संख्या का आप प्रसारित रूप निकाल रहे थे। तो देखते रहिए कैसे होता है। तो यहाँ पर पेन की कलर चेंज, तो एक गुने अगर हम सौ करते हैं तो आपका सौ ही प्राप्त होगा, पता है ना। और इसके बाद दो गुने दस करेंगे तो आपका हो जाएगा बीस, और इसके बाद हमारा बच गया एक, और तीनों को जोड़ेंगे ना मेरे प्यारे भाई तो आपका जो प्राप्त होगा वो होगा एक सौ इक्कीस। तो ये आपको बहुत ही आसानी से आ गई होगी, होगा, होगी। ये क्या है, तो चलो यार देखते हैं आगे की चीज़ें और समझते हैं आगे की बातें। तो और एक और मेरा सवाल है जिसको हम बनाते हैं आसानी से। तो हमारा अगला सवाल है पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस और इसको कैसे करना है प्रसारित, ध्यान दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए क्या है पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस। तो सबसे पहले आप जहाँ पर है वहाँ पर लेफ्ट साइड में आप देखिए क्या है। तो यहाँ पर लेफ्ट साइड में, यहाँ पर कॉपी पर देखिए, आप अपने साइड में मत देखिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पाँच है। तो सबसे पहले आपको क्या कर देनी है, पाँच को लिख देनी है। और लिखने के बाद आपको क्या करनी है, कितने संख्या बच गए, तो तीन। अब तीन है तो आपको क्या करना है, एक हज़ार से यहाँ पर गुना कर देना है। और इसके बाद गुना करने के बाद आपको दे देनी है प्लस का चिन्ह। अब आपको क्या करना है, दूसरा नंबर में देखना है क्या है, तो आठ है। क्या है, तो दूसरा नंबर में हमारा आठ है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, आठ लिख देंगे। और जैसे ही आठ लिखते हैं तो हमारा आठ लिखने के बाद जो इधर संख्या बच गया वो दो बच गया। तो दो बच गया तो दो रहेगा। तो मैंने आपको बताया ही था कि दो रहेगा तो आपको सौ लिखना है, ठीक है। और इसके बाद आपको प्लस कर देना है और साथ ही यहाँ पर बच क्या गया, तीन बच गया। तो तीन यहाँ पर लिख दीजिए। और तीन हम जैसे ही लिखें तो आपको कितना संख्या बच गया भाई, तो एक बच गया। कितना बच गया, तो एक यहाँ पर यानी बच गया, यानी दो है तो एक बच गया। तो एक बच गया तो मैंने आपको बताया भी था कि एक रहेगा तो आपको दस से गुना करना ही है। तो यहाँ पर तीन तो हो गया और मल्टीपल हम यहाँ कर देंगे दस। और इसके बाद आपको बच गया कितना, दो। तो यहाँ पर आप दो लिख लीजिए। तो ज़रा सा इसको हम क्लियर करते हैं।
अब आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब आपको मिलाना कैसे है कि मैंने सब चीज़ कर दिया है या नहीं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पाँच है तो मैंने पाँच लिख दिया है, लिख दिया ना। और यहाँ पर आठ है तो मैंने आठ यहाँ पर लिख दिया है, तीन है तो तीन मैंने यहाँ पर लिख दिया है, और दो है तो मैंने दो यहाँ पर लिख दिया है। इसका मतलब यह है कि मैं यहाँ पर सही चल रहा हूँ। अगर आप इसे गुना जोड़ घटा करेंगे ना तो आपको वो संख्या प्राप्त हो जाएगी जिस संख्या का आप प्रसारित लिखना चाहते थे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो यहाँ पर पाँच गुने हम यहाँ पर पेन की कॉलर हम पटाख से चेंज करते हैं। तो पाँच गुने हम एक हज़ार करेंगे तो आपका हो जाएगा पाँच हज़ार, ठीक है, प्लस, और इसके बाद हम क्या करेंगे, आठ गुने सौ करेंगे तो आपका हो जाएगा आठ सौ, जी हाँ, ठीक है। और इसके बाद हम करेंगे तीन गुने दस तो आपका जो हो जाएगा वो तीन दहाके तीस, और इसके बाद हमारा प्लस में आ जाएगा दो। तो अगर आप ये सब चीज़ों को आसानी से जोड़ेंगे तो आपका जो संख्या प्राप्त होगा ना वो कितना हो जाएगा, पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस। जी हाँ, प्रसारित क्या करना था हमें, यहाँ पर आप देख सकते हैं। जी हाँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रसारित क्या करना था। तो क्या आपको यहाँ तक की बातें आ रहा है या नहीं आ रहा है? तो अगर आपको ये आ गया हो तो यार चलो ना बढ़ते हैं घर की ओर, घर की ओर नहीं, यहाँ पर ध्यान दीजिए। तो आगे की चीज़ें हमें समझना क्या है, sannikatansankhya। देखो यार, sannikatansankhya को ध्यान से देखना, आपको खुद ब खुद समझ आ जाएगी। sannikatansankhya में देखना है कि निकट की संख्या में मतलब क्या आने वाला है जल्दी। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, यहाँ पर आपको सवाल में क्या करा है, ग्यारह का सन्निकटन मैंने यार सिंपल लिया है, ठीक है। तो ग्यारह का सन्निकटन अगर आपसे पूछ दिया जाए तो मेरे प्यारे साथी यहाँ पर दस लिख दीजिए आंख मूंद कर। यहाँ पर बारह का भी पूछे तो आपको दस ही लिखना है, तेरह का पूछे तो आपको दस ही लिखना है, और चौदह का पूछे तो आपको दस ही लिखना है, क्योंकि बीस तक जाने में बहुत सारा लेट है, ठीक है ना। और इसके बाद हमारा जो है पंद्रह और पंद्रह में हमारा हो जाएगा क्या, तो बीस यहाँ पर हो जाएगा, क्योंकि हम दस भी लिखेंगे तो पाँच ही कम करना है और बीस में जाएंगे तो पाँच ही लेना है, तो यहाँ पर बीस लिख देंगे, ज़्यादा बेहतर होगा। और इसके बाद हमारा आ जाएगा सोलह, तो सोलह में भी बीस और सत्रह में भी बीस और अठारह में भी बीस और उन्नीस का भी sannikatansankhya बीस ही होगा। तो ये चीज़ें आप इजी से समझ सकते हैं, आप देख भी पा रहे हैं। तो आगे आइए ना, आगे देखिए, यहाँ पर आपको क्या सवाल है, एक से उनचास तक का सन्निकटन संख्या, यानी हम सौ तक अभी जाएंगे तो हमें क्या लेनी पड़ेगी, बहुत संख्या लेनी पड़ेगी। जैसे एक इक्यावन संख्या यहाँ पर हमें लेनी पड़ेगी। इससे बेहतर है कि हम यहाँ पर जीरो ले लें। जीरो हमारा जल्द ही भीरू है, भीरू नहीं जल्द ही निकट है, ठीक है, तो सामने ही है, तो इसलिए मैंने क्या कर दिया, जीरो यहाँ पर लिख दिया है, ठीक है। इसके बाद है यार पचास का सन्निकटन, तो पचास का सन्निकटन संख्या आपको देखिए जीरो लिखेगा तो उतना ही घटाना पड़ेगा और सौ लिखेगा तो उतना ही लेना पड़ेगा। तो बेहतर यही होगा कि हम आगे बढ़ जाते हैं, तो सौ यहाँ पर लिख देते हैं। और इसके बाद हमारा जाता है तीन सौ उनचास, यानी अगर हम यहाँ पर चार सौ करेंगे तो हमें इक्यावन लेने की ज़रूरत है। तो इक्यावन ना लेकर के बल्कि हम यहाँ पर इसे तीन सौ ही ले लेते हैं। क्या आपको समझ आ रहा है या नहीं आ रहा है भाई? आ रहा है तो यार चलो बढ़ते हैं आगे की ओर, समझ गए ना। चलिए तो आ रहे हैं आपके सामने कोष्टक जी। अब समझते हैं कोष्टक जी को। आप यहाँ पर देख सकते हैं कोष्टक लिखा हुआ है और ध्यान दीजिए बहुत ही भयानक सूचना है। जी हाँ, कोष्टक कोष्टक आपके तीन तरह के होते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है। जी हाँ, आपने सुन, आपने अभी भी सुना ही है कि कोष्टक कितने प्रकार के होते हैं, तीन तरह के, तीन प्रकार के होते हैं। पहला हमारा जाता है छोटी कोष्टक और दूसरा हमारा जाता है मध्यम कोष्टक और इसके बाद हमारा जाता है बड़ा कोष्ठक। कोष्ठक नहीं कोष्टक, ठीक है। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए छोटी, मध्यम और बड़ा। तो आप इसमें ध्यान दीजिएगा तो ये छोटी में किस तरह से और मध्यम में किस तरह से और बड़ा से किस तरह से है। तो आइए इसे एग्जाम्पल से हम समझते हैं। तो अगर आपको कोष्टक से रिलेटेड सवाल दे दे तो कुछ इस तरह का ही देगा। इसमें मैंने छोटा कोष्टक अभी भी लिया है तो आप बड़ा मध्यम सब लीजिएगा, लेकिन हाँ सबसे पहले आपको कोष्टक वाला ही हल करना है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए चार, यहाँ पर आपको जरा सा हम पेन लेते हैं और दूसरा तो यहाँ पर लाल लेते हैं, तो किसी पीछे आपको दिमाग में लग रहा होगा। तो चार यहाँ पर ले लिया और इसके सामने प्लस कर देना और दो गुने हम तीन करते हैं ना, तो आपका छः ही होता है। <laughs> तो चार और छः आपका कितना हो जाएगा, दस। तो आपको कलर लाल बेकार लग रहा है, तो अब चलिए हम चेंज करते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं। अब दूसरा सवाल है, यहाँ पर देख सकते हैं चार प्लस दो मल्टीपल तीन है, तो आपको कोष्टक वाला सबसे पहले हल करना है। तो चार और दे चार और दो आपका हो जाएगा छः, और मल्टीपल में यहाँ पर तीन है तो छः और और छः गुने तीन हम करेंगे तो छः तरी अठारह, क्या आपको बात समझ आ रहा है? जी हाँ, आगे बढ़ते हैं और समझते हैं आगे की चीज़ें। तो यहाँ पर लिखा हुआ है छः गुने चार यानी छः चौके आपका हो जाएगा चौबीस, और इसके बाद प्लस कर देंगे और तीन गुने पाँच यानी पाँच दिया यानी तीन पच्चीस पंद्रह, तो इसे हम जोड़ेंगे ना भाई तो आपका हो जाएगा पाँच और चार नौ, यानी आप समझ सकते हैं उनचालीस हो जाएगा। तो मैंने यार उनतीस लिख रहा था अभी भी, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा उनचालीस और हो गया आपका समाप्त। ये अब भी तो वीडियो बाकी है, समाप्त नहीं हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं छः गुने चार, ए छः गुने चार, हाँ जी यहाँ पर है छः, तो यहाँ पर छः लिख देंगे और इसके बाद गुना कर देंगे। इसके बाद चार और तीन कितना होता है भाई, तो सात होता है, और इसके बाद हम मल्टीपल करके लिख देंगे यार, क्या <laughs> यार लिख देंगे। तो यहाँ पर लिख देंगे क्या पाँच। तो आप इसे जल्दी से जल्दी अगर गुना करेंगे तो आपका हो जाएगा छः सत्ते बयालीस, और बयालीस गुने अगर हम पाँच करते हैं तो आपका हो जाता है कि कितना, दो सौ दस। जी हाँ, कितना हो जाता है तो दो सौ दस। क्या मेरी आवाज़ आपको हा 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 सुनाई पड़ रहा है ना? ठीक है, तो चलिए अगला जो सवाल हमारा है वो क्या है, वो है रोमन संख्या। तो बेसिकली रोमन संख्या आप सबको दस तक आता है या नहीं आता है? आता है तो नीचे लिख दीजिए हाँ, और नहीं तो ना। <laughs> बच्चा की तरह मैं बताता हूँ और बच्चा की तरह समझाता हूँ। भले ही रोटी जल जाए लेकिन कच्चा न होनी चाहिए। रोटी को जब तक पकाइए जब तक कि वो जल ना जाए। जी हाँ मेरे प्यारे साथी, मेरा काम वही है, जब तक भेजा में ना घुसे तब तक आगे नहीं बढ़ने का। ठीक है, तो देखो यार हम समझते हैं रोमन संख्या। तो रोमन संख्या को और हिंदी एक और इस तरह से आपको लिख देगा, रोमन संख्या कन, संख्याकन नहीं संख्यांक यहाँ पर आपको लिख देगा। तो रोमन संख्यांक आपको लिख देगा तो आप घबराइएगा मत, वही होता है यहाँ पर जो मैं बता रहा हूँ। तो रोमन संख्या दस तक तो पता ही होगा किस तरह से होता है, और दस के बाद आपको मैंने ग्यारह से यहाँ पर लिख दिया है। तो यहाँ पर आप इसको लिख लीजिए, ग्यारह का इस तरह से होता है और बारह का इस तरह से, यानी बारह का कितना है एक्स आई आई और तेरह का एक्स आई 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 ट्रिपल आई, और एक्स चौदह का हमारा क्या हो जाएगा एक्स आई वी, और पंद्रह का एक्स भी। इसी तरह आप देख सकते हैं और क्या क्या चीज़ें हैं। तो बीस तक का ये सब चीज़ें हैं। देखिए तो क्या है, तो यहाँ पर देखिए सोलह का एक्स भी आई और सत्रह का एक्स भी आई आई।
और अठारह का आपका हो जाएगा क्या, एक्स भी ट्रिपल आई। और यहाँ पर उन्नीस का हो जाएगा एक्स आई एक्स और बीस का हमारा हो जाएगा एक्स एक्स, ठीक है। और इसके बाद आगे की चीज़ें देख सकते हैं क्या क्या चीज़ें हैं, तो इसे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। तो आगे की ओर बढ़ता है आपका भाई, और आज के इस वीडियो में इतना ही। मेरी दी हुई जानकारी से अगर आप थोड़ा चीज़ सीखते हैं तो यार वीडियो को लाइक कर देना। मिलता है आपका भाई नेक्स्ट दिन नेक्स्ट टाइम और नए वीडियो के साथ। तो बने रहो और जुड़े रहो। नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब है, उस पर दबा दीजिए। तो बने रहें और जुड़े रहें। Bye bye, take care, best of luck.